Hello students, myself Manoj Kumargil, start करते हैं with the question of botany हमारे पास first question है, 65 number question जिसके अंदर दिया गया है एक diagram और उस diagram को हमें देखना है जैसे कि diagram में पुछा गया एक process represent की गया है एक biochemical process जिसको द्वारा हमें इसको solve करना है हमारे पास दिया गया यहाँ पे एक part हमें options में दिया गया है, तीन options देखो replication, transcription और translation इन तीन चीजों के बारे हम पहले से भी जानते हैं तो हमें यह पहचाना कि इन में से कौन सी process replication की है कौन सी transcription की और कौन सी translation की तो इसको पहचानने के लिए simply हम जानते हैं for example हमारे पास यह DNA है और हम जानते हैं कि जब DNA से RNA बनता है तो हम जानते हैं इस process को हम transcription कहते हैं then DNA से RNA इसे हम कहेंगे transcription then इसका मतलब यह हो गया कि यहाँ पर जो X है वो हमारे पास RNA है और इस process को हम कहेंगे transcription फिर हम जानते हैं कि RNA से हमारे पास protein बनती है इस process को हम कहेंगे translation इसका मतलब हमारे पास इस जगह, Z के जगह पर जो process आएगी वो translation वाली आएगी इसके बाद यहाँ पर एक ऐसा sign दिखाया गया है हम जानते हैं कि mRNA आपको कभी भी replicate नहीं कर सकता protein अपने आपको replicate नहीं कर सकती लेकिन DNA अपने आपको replicate कर सकता है इसका मतलब यह DNA है और इस process को हम कहेंगे replication इसका मतलब first option में दिया गया है P की जगह, replication Q की जगह, translation R की जगह, transcription S की जगह, reverse transcription अब हमें यह पहचानना है देखो, fourth process में दिया गया है P की जगह, reverse transcription इसका मतलब हमारे पास यह हुआ कि जब RNA से DNA वापस बनेगा, यानि कि P इसकी जगह पे हमारे पास जगह प्रोसेस आएगी उसको हम बोलेंगे reverse transcription इसका मतलब fourth option में यह दिखा रहा है कि P की जगह हमारे पास reverse transcription आएगा Q की जगह पे replication आएगा R की जगह पे हमारे पास transcription आएगा और S की जगह पे translation इसका में हमें दिखाया गया है कि कुछ cranes होती है जिनका number है हमारे पास 21 इस question में यह बताया गया है कि कुछ conservation measures होते हैं हम जानते हैं कि cranes का जो number हो गया वो कम हो रहा है तो IUCN का मतलब होता है IUCN जिसका full form होता है International Union of Conservation of Nature and Natural Resources इसके according हमें इन cranes का number increase करना है तो increase करने के लिए scientist ने कुछ measurements किये हैं जैसके according हमें यह ध्यान देना है कि इन चार process में से वो कौन सी process है जिसके उधारा हम इसकी इस phenomena को समझने की कोसिस करें तो दरशल यह question तो हमारे पास biology के अंदर एक subject आता है जिसको हम कहते है ethology ethology का मतलब होता है behavior study यानि कि एक animal की study और उसका जो behavior होता है उसकी study को हम करेंगे उसको हम बोलेंगे ethology क्योंकि ethos का मतलब behavior logos का मतलब study तो इसके अंदर उस animal की यानि कि हमारी जो crane है उसकी जो number है उसको हमें increase करना है तो उसके लिए हमें जो इसकी study करेंगे उसको हम ethology बोलेंगे तो इस ethology का application हमारे पास क्या होगा तो जैसे कि हम जानते हैं कि हमारे पास जो cranes है उनके जो छोटे यानि कि जो offspring होते है यानि कि little stage के अंदर जो organism है crane के जो छोटे बच्चे हैं अब वो बच्चे क्या करेंगे वो अपने mother या parents की copy करते है copy करने का मतलब दो तरीके से होता है एक तो वो बच्चपन से जो चीज़ सीख करके आते है जिसे हम imprinting कहते है genetic imprinting genetic imprinting का मतलब होता है कि जो genes होते है जो parents से लेकर के आते है same उसके अंदर वो information होती है जो आगे उसको काम करने के लिए प्रेरिद करती है for example हम जानते है कि जो मकडी होती है उसको कोई नहीं सिखाता जाला बुनना लेकिन फिर भी वो जाला बुनती है वो इसलिए क्योंकि उसकी genes के अंदर ये पहले से imprint होगा है imprinting का मतलब एक छाप दूसरा होता है एक innate behavior innate behavior के अंदर हम इस ही को include करेंगे innate का मतलब जन्म जात जो बच्पन से वो अपने साथ लेकर कर आया लेकिन दूसरी चीज़ होती है habituation जिसको वो सीखता है तो इसके अंदर ये पूछा गया है कि जो हमारे पास scientist है वो costume पहनते है cranes की costume पहनते है और costume पहन करके वो behavior so करते है जो behavior cranes show करती है तो उस चीज़ को सिखाया जाता है कि इसको छोटे अनिमल्स को सिखाया जाता है तो ये एक ही प्रोसेस के दौरा होता है जिसको हम बोलते है genetic imprinting Let we will start from next question In the baking industry when the duff is prepared various ingredients are mixed हम जानते हैं हमारे पास में इडली ये डोसा ये फिर डफ जब भी बनाते हैं तो हमें anaerobic respiration यानि की उन अनिमल्स की ज़रूरत होती है उन और गनिसम्स की ज़रूरत होती है जो इसमें काम आते है For example, इसके अंदर एक एक जामपल दियाएगा है yeast हम जानते हैं कि yeast है उसको culture करने के लिए yeast को culture करने के लिए हमारे पास solution में sugar add करनी चाहिए क्योंकि हम जानते हैं sugar होती है वो energy देती है तो जितनी ज़्यादा sugar होगी जितनी ज़्यादा access में होगी उतनी ज़्यादा इनका number भी increase होगा लेकिन हम जानते हैं इस question में पुछा गया कि ऐसा क्या हुआ कि जो हमारे पास duff है उसके अंदर जो puffed up appearance आती है यानि कि उसके अंदर जो rise आता है यानि कि जो उसकी मोटाई होती है वो नहीं आपाती वो इसलिए हुआ होगा क्योंकि हमने गलती से इसके अंदर salt add कर दिया और salt भी समय से पहले add कर दिया क्योंकि हम जानते हैं जैसे हम इस solution में salt को add करेंगे वैसे इस solution की जो concentration है वो increase हो जाएगी और जैसे salt की concentration increase होगी yeast cells का जो अंदर का जो metabolic water है वो access out यानि कि वो बहार आजाएगा जिसकी वज़ए से yeast cells की death हो जाएगी जैसा कि में third option में दिखाया गया yeast granules were not activated properly properly वो activate नहीं हो पाएगे क्योंकि हमने क्या किया इसके अंदर salt add कर दिया इसलिए हमारे पास two options जाएगी first और third let we will start from the next question given below our four statement हमारे पास चार statement दिये गये हैं जैसा कि हम जानते हमारे आँपी जैसे अगया हैCसे हमेसा कैसे होते हैं unicellular और हमारे पास जो yukariotic cells होते हैं वो कैसे होते हैं yukariotic cells दो तरिके के यानि कि हमारे पास कैसे होते हैं unicellular या फिर multicollular लेकिन first option में दिया गया कि pro reretic cells are unicellular while eukariotic стан multicellular तो यह option गलत होगी क्योंकि हम जानते हैं, eukaryotic cells हमेशा multicellular नहीं होते हैं, कुछ ऐसे examples में जो unicellular होते हैं इसके लाब अब second question दिया गया, histones are present in eukaryotes and absence in prokaryotes हम जानते हैं, yes, it is the right statement The nucleoid contains genetic material, हम जानते हैं, हमारे पास जो bacteria होते हैं, जिनको हम prokaryotes कहते हैं उनके अंदर पाएजाना वाला जोन का DNA है, उसको हम कही नाम से जानते हैं, for example, fibrillar, for example, nucleoid और कई बार इसको हम prokromosome भी कहते हैं, तो उन्होंने काया कि जो nucleoid है वो contain genetic material in prokaryotes लेकिन eukaryotes में ये nucleoid नहीं पाएजाता है, इसलिए ये वाला statement गलत हो जाएगा फूर्थ statement नब prokaryotic phleazilla में is composed of phleaziline protein, yes we know, phleaziline वो protein है जिसके दोरा prokaryotes का phleazilla बनता है और prokaryote के phleazilla में और eukaryote के phleazilla में ये ही difference होता है, सिर्फ जो protein होते है उसका difference होता है जैसे कि prokaryote का phleazilla जो बना है वो phleaziline protein से और eukaryote का phleazilla, tubulin protein से, तो ये statement भी सही है लेकिन हम से पूछा गया कि वो option बताइए जो गलत है, तो हम जानते हैं हमारे पास दो option गलत हैं, एक तो first और एक third, जो कि हमें दिखाया गया है इस option में, fourth option Let us, we will start from next question हमारे सामने एक example दिखाया गया, बिटा, pinus तो pinus के अंदर हम जानते हैं कि उसे grow करवाया गया एक cold country में, जिसका नाम है Russia और हम जानते हैं, चाहिए animals हों चाहिए plant हो, जैसा उनका environment होगा, उसके according उनके अंदर कुछ adaptations होगे, कुछ modifications होगे तो इसके अंदर ये दिखाया गया है, कि इनकी जो plasma membrane है, उसके अंदर जो lipids पाई जाते हैं, वो saturation हो करते हैं और हम जानते हैं, कोई भी lipid, अगर saturated हो जाएगा, तो हम जानते हैं कि उसके through, cell की जो membrane होती है, उसमें जो phospholipids पाई जाते हैं अगर वो phospholipids solid हो गई या संतरप्त हो गई या saturated हो गई, तो वो molecules का, यानि कि molecules का अंदर आना और बाहर जाना मुश्किल हो जाएगा, तो एक cell हो डेट हो जाएगा, इसलिए इस cell membrane के अंदर जिस phospholipid के amount बढ़ाई जाएगी, उस phospholipid का नाम होता है polyunsaturated, unsaturated का मतलब हो गया असंतरप्त, यानि कि low temperature पी यह क्या बने रहेंगे, liquid बने रहेंगे, इसलिए इस membrane के fluidity है, वो continuous बनी रहेगी therefore, the right option is polyunsaturated lipids in plasma membrane let us start with next question, an organism has 27 pair of homologous chromosomes, एक organism है जिसके पास 27 number है, chromosome के, वो भी pair दिये गये है इसका मतलब number of chromosomes निकाले जाएंगे, तो कितने हो जाएंगे, 27 और 27, 54 फिर पुछा गया है, daughter cell after completion of mitosis, यानि कि जब यह cell divide करेगी, तो हम जानते हैं, cells दो तरीके से divide करते हैं एक तो हमारे पास होती है process जिसको हम बोलते है mitosis, और दूसरी जो process होती है, उसको हम बोलते है meiosis meiosis में हमारे पास हमेशा 4 cells का formation होता है, और mitosis में 2 cells का और हम जानते है, mitosis में जब भी cell divide करती है, तो जो cells हैं, उनके इंदर chromosome का number fixed रहता है यानि कि अगर 54 chromosomes इस parent cell में है, तो इस daughter cell में भी chromosome का number 54 ही होगा लेकिन इसके उलट जो हमारे पास meiosis process होती है, meiosis के दुरान number of chromosomes reduce हो जाते हैं यानि कि हमारे पास meiosis दो process में divide की जाती है, एक तो होती है meiosis first और एक होती है meiosis second तो meiosis first के दुरान जो chromosome है, वो reduce हो जाएंगी, यानि कि 54 से 27, 27, then हम जानते हैं कि जो meiosis second होती है, वो similar होती है कि इसके, mitosis के इसलिए number of chromosome दुबारा से reduce नहीं होगी, और number उनका 27 ही रहेगा तो इस question के अंदर पूछा गया है, after the completion of mitosis and each gamit after completion of meiosis second तो हम जानते हैं कि पहले तो हमारे पास 54 और then 27, then हमारे पास इस option में है second option, 54 and 27 Let us start from next question, हमारे पास एक question देगा है जिसमें कहता है कि रहूल इस पे एक chemical acts on plant with rogitabit अब इस rogitabit का मतलब यह हो गया कि हमारे पास एक plant होता है, जैसे कि rose होता है हम जानते हैं कि उसके ओपर, node के ओपर बहुत सारे हमारे पास petals आती है हम जानते हैं कि इन petals के बीच के दो दूरी होती है, वो बहुत कम होती है लेकिन इस दूरी को हमें कम करना है या ज्यादा करना है जिसके दूरान हमें क्या करना है, हमारे पास एक chemical है हम जैसे कि जानते हैं, plants के अंदर पांस तरह की hormones होते है जैसे कि हम पढ़ते हैं, auxin, ethylene, abscessic acid, gibberlic acid तो इन hormones के अंदर हमें यह ध्यान में देना है कि abscessic acid और gibberlic acid, इनके कुछ functions है तो gibberlic acid जो hormone नता, वो क्या करता है, जैसे इसे spray किया जाएगा तो यह inter node का जो elongation है, उसको increase कर देगा तो जैसे inter node की elongation ज्यादा हो जाएगी, वैसे growth करने के लिए पेटल्स को ज्यादा जगए मिल जाएगी, तो जो रोजीटे अब वो दूर हो जाएगी यानि कि इस plant में आपने देखा कि रोजीटे अबेट के अंदर के अवा एक नोड के उपर बोस सारे पेटल्स एक साथ लगे में, जिसको हम रोजीटे अबेट बोलते हैं, रोजलाइक इस्ट्चर, बट जैसे हमने इस केमिकल को स्प्रे किया, यह रोजीटे अबेट दूर हो जाती है, इसले इसने क्या का? इंटरनोडल डिस्टेंस तो हम इंक्रीस सडनली, अचानक से जो इंटरनोड का डिस्टेंस हो इंक्रीस हो जाएगा, तो इसका उप्शन है, जिब्रिलीक अचिड, लेट इस स्टार्ट फों नेक्स्ट क्यूश्ट, हमारे पास एक बेक्टेरियल सैल है, जिसकी लेंथ है, मैगनिफाइड, यानि कि हमने माइक्रोस्कोप की हल्स से मैगनिफाइड किया, और इसका जो डायमेंशन है, वो हमारे पास है 6 सेंटिमेटर, यानि कि 6 सेंटिमेटर, जब हम इसे मीटर में करेंगे, तो यह हो जाएगा, 6 इंटर 10 इस तो पार मैनिस 2 मीटर, दिन पूछा गया है कि यह सल कितने टाइम मैगनिफाइड हो गया, यानि कि माइक्रोस्कोप में जब हमने इसे देखा, तो हमने इसको एक्चुल कितना डायमेंशन इसका मैगनिफाइड हुआ है, उसको हमें कैलकुलेट करना है, तो इसके लिए हमारे पास एक फॉर्मूला आता है, magnification is equal to magnifying dimension upon actual dimension, तो हमारे पास जो magnifying dimension है, वो हमने क्या है, 6 into 10 is to power minus 2, और हमारे पास जो actual dimension है, वो है, 4 into 10 is to power minus 6, जब हम इसे solve करेंगे, तो हमारे पास ये data आएगा, 1.5 into 10 is to power 4, जैसा कि हमारे पास option में दिखाया गया है, 3rd option, 1.5 into 10 is to power 4, लेट इस स्टार्ट, नेक्स्ट किस्ट इसन, जिम्नोस्परम आर कॉल्ड नेक्ड सीड बेरिंग प्लांट्स, जिम्नोस्परम को हम नेक्ड सीड बेरिंग प्लांट्स करते हैं, बिकोज देल है, क्योंकि उनके पास नहीं पाय जाता, तो हम जैसे की जानत जो सीड कोट होता है, वो नहीं पाय जाता, लेकिन हम जानते हैं कि एंजस्परम प्लांट्स होते हैं, उनके अंदर हम जानते हैं कि जब फ्लोवर होता है, उस फ्लोवर के अंदर एक पार्ट पाय जाता है, फिमेल रिप्रोड़क्टी पार्ट, जिसे हम कहते हैं पिस्टि और यह Pistil होता वो तीन हिस्सों में डिवाइड होता है यानि कि Stigma, Style और Overy और हम जानते हैं कि यह Overy वाला जो पार्ट है वही आगे चल करके Fruit Wall में Convert हो जाएगा यह Overy वाला पार्ट Fruit Wall में Convert हो जाएगा इसका मतलब जो हम लोग Fruits होते हैं जो Eat करते हैं उनके बीच में जो हमें पाएजाता है वो होता है Seed और Seed के ओपर हम जानते हैं यह Overy Wall होती है Convert हो जाती है Fruit Wall में इसका मतलब इसके ओपर यह जो Covering पाएजारी है Remaining Parts होते हैं वो तो क्या कर जाते हैं Sad हो जाते हैं नीची गिर जाते हैं लेकिन यह जो Fruit बाला पार्ट होता है जैसे के हम Eat करते हैं तो यह Wall बाला पार्ट किसके ओपर पर परजेंट है Seed के ओपर पर परजेंट है उनके तो हम बोलते है Angiospum लेकिन हम से पुछा गया के Gymnospum Plants होते हैं उनके अंदर जो Seed Coat होता वो नहीं पाय जाता तो Seed Coat नहीं पाय जाता इसका मतलब ओविरी से है जैसा के अमने डाइगरम में देखा है तो जो Gymnospum में नहीं पाय जाता तो हमारे पास option होगी वो 3rd Let us start next question On a study tour Plants with Leathery Lews With Thick Cuticle, Viviparity, Salt Glands, Apogeotropic Roots इसमें ये बताया गया कि कुछ students होते हैं जो टूर के ओपर जाते हैं और उन्होंने study में देखा कि कुछ ऐसे plants होते हैं जिनके अंदर कुछ ये characters पाय जाते हैं जैसे कि जो leaves होते हैं उनके ओपर cuticle पाय जाता है जैसे कि वो Viviparity सो करते हैं यहां पर बहुत सारे terms दिखाए गई है तो उससे related हमें प्लांट को चूज करना है कि कौन सा वो प्लांट है इनके अंदर ये characters पाय जाते हैं तो हम जानते हैं कि हमारे पास कुछ ऐसे plants होते हैं समंदर के किनारे जो पाय जो पाय जाते हैं या फिर उनके stem वाला पार्ट है या फिर जो leaves वाला पार्ट है यहां पर हमारे पास जो seed लग रहे हैं तो वो जो seeds होते हैं वो seed क्या सो करते हैं? Viviparity सो करते हैं Viviparity का मतलब यह होता है कि वो precocious germination सो करते हैं जैसा कि हम जानते हैं वो एक plant से नीचे करने के बाद ही group करता है लेकिन इसके अंदर क्या होता है जो seeds होते हैं वो plant के उपर ही क्या करते हैं germination सो करते हैं इस phenomenon को हम कहते हैं Viviparity दूसरा क्या हो गया जब यह समंदर के किनारे रहा तो obviously इतनी बात है कि यहाँ पर salt की जो concentration है वो ज्यादा है तो जो salt की concentration ज्यादा होगी तो जो plant है वो भी क्या करेगा salt को ज्यादा acquire करेगा तो salt को वापस से release करने के लिए इसकी body के अंदर salt glands पाई जाएंगे salt glands फिर इसके बाद हम जानते हैं पर हमारे पास oxygen की भी कमी रहती है तो जो इन plants की roots होती है वो जमीन से बाहर आ जाती है और जमीन से बाहर आ करके वो क्या करती है oxygen को receive करती है इन roots को हम बोलते है apogeotropic roots या a-geotropic roots जो negatively geotropic होती है इसका मतलब यह जो characters पाई जाते हैं जिन plants में उन plants को mangroves कहते है let us start with next question rate of photosynthesis in hydrophytes hydrophytes का मतलब वो plants जो पानी के अंदर पाई जाते हैं depend on various parameters हम जानते हैं किसी भी plant की जो growth होती है या फिर जो rate of photosynthesis होती है उसको बहुत सारे factors effect करते हैं for example light intensity, wavelength, co2 concentration and temperature तो हम जानते हैं कि इसके अंदर जो most assertive factor होगा क्योंकि यह जो graph दिखाया गया है इस graph का नाम होता है absorption spectrum absorption spectrum और absorption spectrum के जो graph होते हैं absorption spectrum के जो graph होते हैं उसके अंदर हम जानते हैं जितनी ज़्यदा wavelength की absorption मतलब कि अलग-अलग wavelength के ओपर rate of photosynthesis वो अलग होता है क्योंकि अलग-अलग wavelength के light को plant अलग-अलग length पे absorb करता है इसलिए हम लोग जानते हैं यहां पर अगर दिखाया जाए यह जो parameter है यह हमारे पास होगा wavelength क्योंकि wavelength होती है जैसे कि हम जानते हैं हमारे पास जो white light होती है उस white light में हमारे पास seven colors होते हैं और हर एक color की जो wavelength होती है वो अलग-अलग होती है इसे लिए जैसा कि हम जानते हैं हमारे पास दो ऐसी wavelength वाली light यानि कि red और blue जिनके ओपर ये graph हमें clear हो रहा है जैसे कि हम जानते हैं कि chlorophyll A होती है उसके लिए जो maximum wavelength होती है वो होती है red light को observe करने की और जो chlorophyll B होती है वो maximum light absorb करती है वो होती है blue तो जो red और blue region होंगे यानि कि जो हमारे पास wavelength होगी light होगी red और blue region की वहाँ पर photosynthesis rate maximum आएगे तो हमारे पास जो factor है याँ पर वो है wavelength, second option Thank you